यानी जब चार्ज रेस्ट पर होगा उसकी स्टडी को कहते हैं स्टैटिक electricity, और जब चार्ज चल रहा होगा तो कहते हैं करंट electricity. करंट electricity ही आप लोगों ने क्लास 10th के अंदर पढ़ना होता है। कितना इलेक्ट्रिक चार्ज फ्लो कर रहा है पर यूनिट टाइम, ऐसा भी कह सकते हो कितनी स्पीड से चार्ज दौड़ रहा है, किसी वायर में, किसी कंडक्टर में कितनी स्पीड से चार्ज दौड़ रहा है। आप एक बात बताओ, अगर, अगर डेल्टा वी और डेल्टा ई को मैं डिवाइड कर दूँ तो क्या ये, क्या ये रेजिस्टेंस नहीं है क्या? हेलो हेलो हेलो, क्या हाल चाल? mind map 10वीं क्लास के लिए आप सभी के लिए चल ही रहा है, लेकर के आए हैं आज electricity. भाई हैवी डिमांड है आप लोग की यार, हैवी डिमांड है कि electricity चाहिए, तो ठीक है भाई फिर से आ गए हम। रिवीजन चाहिए आ जाओ करा देंगे, mind map चाहिए आ जाओ दे देंगे, फॉर्मूला शीट चाहिए लेक्चर के एंड तक रुकना पड़ेगा भाई, पकड़ा देंगे, डोंट वरी। स्टार्ट करते हैं भाई आज electricity का mind map, यानी सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स हम लोग बिल्कुल स्क्रैच से पढ़ेंगे, सारे फॉर्मूलाज देखेंगे, इवन सबके यूनिट्स भी जो कि बहुत बहुत जरूरी होते हैं और बच्चे बहुत गलती करते हैं यूनिट्स के अंदर भी, उन सब चीजों को भी आज हम देखने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग अपना electricity का ये mind map. आपको कंप्लीट रिवाइज हो जाएगा ये चैप्टर लगभग 30-40 मिनट के अंदर, है ना, इतने के आसपास ही आई होप ये जाएगा। स्टार्ट करते हैं भाई। सबसे पहले बात करते हैं कि electricity होती क्या है। तो भाई एक ब्रांच है फिजिक्स की जिसके अंदर हम लोग चार्ज की स्टडी कर रहे होते हैं, है ना, लिखा हुआ चार्ज और उसके इफेक्ट की स्टडी करने को ही electricity कहते हैं। दो प्रकार की electricity होती है, एक होती है स्टैटिक और एक होती है करंट। स्टैटिक electricity फिलहाल आपके सिलेबस में नहीं है। बात यहां पर यह हो रही होती है कि अगर चार्ज रुका हुआ है तो कैसे इफेक्ट दिखाता है। स्टैटिक का मतलब होता ही रेस्ट है, स्टैटिक का मतलब होता ही रेस्ट है, और करंट का मतलब एक तरीके से होता ही मोशन है, मूविंग चीज को करंट कहते हैं भाई, है ना। और स्टैटिक चीज का मतलब क्या हुआ, रेस्ट। यानी जब चार्ज रेस्ट पर होगा उसकी स्टडी को कहते हैं स्टैटिक electricity, और जब चार्ज चल रहा होगा तो कहते हैं करंट electricity. करंट electricity ही आप लोगों ने क्लास 10th के अंदर पढ़ना होता है। स्टैटिक electricity पढ़ने के लिए आपको 2 साल और वेट करना पड़ेगा, यानी 12th में जाना पड़ेगा। पहला ही चैप्टर है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, यानी चार्ज एट रेस्ट। पूरा चैप्टर है, आराम से पढ़ना, एक नहीं दो दो चैप्टर है बल्कि वहां पर। तो स्टार्ट करते हैं अपन 10th क्लास के हमारे चैप्टर से। सबसे पहले बात आती है चार्ज की। बच्चा समझता है कि चार्ज क्या है, उसको लगता है कि चार्ज कोई चीज है। पहली बात आप ये समझ लो कि चार्ज कोई चीज नहीं होती। जैसे भाई ये एक, ये एक पेन है, है ना, ये एक रिमोट है, ये एक माइक है, ऐसे हमने इस चीज का नाम रखा हुआ है कि कोई चीज है तो उसका नाम रखा हुआ है। बात यहां पर यह कि चार्ज जो है ना वो कोई फिजिकल एंटिटी है नहीं। Charge is basically a quality. जैसे अच्छाई क्या है, एक क्वालिटी है, बुराई क्या है, वो भी एक क्वालिटी है। हाँ बैड क्वालिटी है लेकिन है तो क्वालिटी ना, है तो किसी चीज की प्रॉपर्टी ना, समझ गए ना। तो ऐसे ही जैसे अच्छाई बुराई किसी व्यक्ति की प्रॉपर्टी हो सकती है, इसी प्रकार चार्ज भी मैटर की प्रॉपर्टी है। लिखा हुआ it is a physical quantity of matter. देख लो, एक फिजिकल क्वांटिटी है किसकी, मैटर की।
Physical quantity of matter which can cause it to experience a force when placed near other electrically charged matter. देखो भाई, आपने सुनी होगी ये कहानी कि दो चार्ज पार्टिकल जब एक दूसरे के सामने आते हैं तो या तो वो अट्रैक्शन होती है या फिर वो रिपल्शन होती है। सुना है कि नहीं सुना? सिक्स क्लास से बातें आपने सुनी होंगी कि भाई चार्जेस आते हैं अगर दो तो उनके बीच में अट्रैक्शन या रिपल्शन चलता रहता है। सही बात है ना? तो ये क्यों चलता है? ये इसलिए चलता है क्योंकि मैटर के पास ऐसा गुण है जिसका नाम है चार्ज। एक्चुअली मैटर पे ही चार्ज होता है। जैसे इलेक्ट्रॉन क्या है? एक मैटर है, वो कोई चार्ज नहीं है। इलेक्ट्रॉन पर चार्ज होता है ऐसा बोलते हैं। ऐसी प्रोटॉन क्या है? प्रोटॉन एक चार्ज नहीं है, प्रोटॉन एक मैटर है और उस मैटर पर चार्ज होता है ऐसा बोलते हैं। और ऐसे ही न्यूट्रॉन भी कहते हैं कि उस पर कोई भी नेट चार्ज नहीं होता। बिल्कुल सही कहते हैं, बॉडी पर बॉडी पर कोई नेट चार्ज नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उसके अंदर चार्ज नहीं है। चार्ज हर मैटर में होता है, हर मटेरियल में होता है भाई, क्योंकि सारा का सारा मैटर जो है वो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से मिलकर ही बना है। यानी आप सोचोगे क्या हम भी चार्ज हैं क्या? बिल्कुल हम चार्ज हैं भाई। क्या ये मेरा हाथ चार्ज है क्या? बिल्कुल, आपका भी हाथ चार्ज है। एक एक बाल, एक एक बाल आपके सिर का अपने आप में चार्ज्ड है, क्योंकि सबके पास इलेक्ट्रॉन्स है, सभी के पास एटम्स है। एटम के अंदर ही इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स होते हैं और ये सबके सब मैटर हैं, और मैटर का मतलब चार्ज पार्टिकल तो होगा ही होगा। क्या कुछ समझ में आया? तो चार्ज गुण का नाम है भाई, मैटर के गुण को, मैटर का एक गुण है जिसको चार्ज कहते हैं। जैसे मैटर का एक गुण है मास। भाई जहाँ जहाँ आपको मैटर मिलेगा वहाँ वहाँ आपको उसके, उसके साथ जुड़ा मास जरूर मिलेगा। जैसे भाई मैं एक मैटर हूँ, हाँ क्योंकि मेरा एक मास है। ये पेन एक मैटर है, क्यों? क्योंकि इसका एक मास है, है ना। मैटर एग्जिस्ट नहीं कर सकता बिना मास के, सही बात है कि नहीं? ये क्लास नाइन्थ की केमिस्ट्री का पहला चैप्टर ही था, मैटर इन आवर सराउंडिंग्स। हमारे आसपास का जो पदार्थ है, हमारे आसपास का जो सब्सटेंस है, हमारे आसपास जितनी भी केमिकल चीजें हैं वो सब की सब एटम से मिलके बनी हुई है। और आप ये जानते हो कि एटम के पास इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन होते हैं जो कि चार्ज्ड पार्टिकल्स हैं जी। यानी चार्ज के बिना मैटर नहीं एग्जिस्ट कर सकता, इस बात को समझ लो। और चार्ज भी मैटर के बिना एग्जिस्ट नहीं कर सकता, मतलब एक दूसरे के पूरक है दोनों, सिम्बायोटिक रिलेशन समझते हो ना भाई? बायो में पढ़ा होगा शायद आपने सिम्बायोटिक रिलेशन। इसी प्रकार का रिलेशन एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है ये। एसआई यूनिट क्या है इसकी? कूलॉम्ब, ठीक है जी। सी से डिनोट करते हैं इसको, और चार्ज को डिनोट किया जाता है क्यू से। यहाँ पर एक शब्द लिखा हुआ है क्वांटाइजेशन, इसका मतलब मैं आपको समझा देता हूँ। क्वांटाइजेशन का मतलब होता है मिनिमम पैकेट जो चार्ज का नेचर ने आपको दिया है। नेचर के द्वारा जब चार्ज सब जगह पर दिया गया है, फैलाया गया है, हम नेचर को देवता जी मान लेते हैं कि भाई ये प्रकृति जो है वो देवी है एक तरीके से। तो जब देवी कुछ दे रही है हमको तो उसने हमको चार्ज भी दिया है, ये प्रकृति बना के दी है तो भाई उसके अंदर चार्ज भी दिया है। जो चार्ज दिया है ना उसका सबसे स्मॉलेस्ट पैकेट जो दिया है ना वो इतना चार्ज दिया है, इतना चार्ज दिया है।
इतना चार्ज दिया है। This is the smallest packet of charge available. तो ये क्वांटाइजेशन का मतलब होता है, क्वांटा का मतलब ही होता है पैकेट। यहाँ पर जो शब्द आया हुआ ना क्वांटा, क्वांटिटी से आया है, ये एक फिक्स क्वांटिटी कर दी गई है चार्ज की। किसने करी? नेचर ने करी, कुदरत ने करी। और वो कितनी करी? वो इतनी करी, वो इतनी कर दी। और आप जानते हो यही चार्ज वन इलेक्ट्रॉन पर एग्जिस्ट करता है। यानी क्या सर हम ये कह सकते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है वो स्मॉलेस्ट अवेलेबल चार्ज है नेचर में? बिल्कुल ऐसा ही मानते हैं साइंटिस्ट लोग, ऐसा ही मानते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन का चार्ज है वो स्मॉलेस्ट चार्ज अवेलेबल है नेचर में। सर क्या उससे छोटा चार्ज अवेलेबल हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है, मना कोई नहीं कर रहा इस बारे में, लेकिन स्टडी नहीं किया गया, स्टडी नहीं कर पा रहे उसके ऊपर। होता है बिल्कुल, अप क्वार्क डाउन क्वार्क नाम की चीजें आपको सुनने को मिलेंगी। अब मैं इस डिटेल में जाना नहीं चाहता, नहीं तो आपके चैप्टर का रिवीजन रह जाएगा। ये सब तो बारहवीं क्लास की बातें, या फिर हो सकता है बीएससी एमएससी की बातें भी जाकर के आती हो। बीएससी एमएससी मैंने करी नहीं है भाई, <laughs> ठीक है। तो इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि इलेक्ट्रॉन को, इलेक्ट्रॉन पर पाए जाने वाले चार्ज को सबसे स्मॉलेस्ट पैकेट माना गया है और इसे कहते हैं क्वांटाइजेशन। इस, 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 इस प्रॉपर्टी को कहते हैं क्वांटाइजेशन के चार्ज की एक प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से उसको सबसे छोटा हिस्सा जो माना गया है वो इतना माना गया है। And this is one electron का चार्ज, ठीक है ना। दिखा, दिखा यहाँ पर लिखा हुआ the charge on an electron, यानी एक इलेक्ट्रॉन, एन इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या हुआ, एक इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज होता है उसी को क्वांटाइजेशन कह सकते हैं, क्वांटा कह सकते हैं, छोटा पैकेट कह सकते हैं। क्लियर है बात? ये एक स्केलर क्वांटिटी होती है और आपको कुछ छोटी छोटी यूनिट्स भी जाननी चाहिए हमारी इसकी, जैसे माइक्रो कूलाम है ये, मिली कूलाम है ये, और ये है मेगा कूलम। लिख लीजिएगा इसको अपने नोट्स में, माइक्रो और मिली तो खासकर लिख लेना भाई। इसको कहते हैं माइक्रो कूलम, इसको कहते हैं मिली कूलम, और ये होता है टेन की पावर माइनस सिक्स, और ये होता है टेन की पावर माइनस थ्री, और जो मेगा कूलम होता है वो होता है टेन की power plus six, plus six आया हुआ है। ठीक है जी, ध्यान रहेगी ये बातें। आगे चलते हैं फटाफट से। नेक्स्ट चीज जो आती है वो है करंट। What is current? देखो भाई, करंट जिस तरीके से अभी बताया गया था मोशन की बात हो रही होगी, लेकिन किसके मोशन की बात हो रही है? तो यहाँ पर बात होती है चार्ज के मोशन की। जो अभी अभी हमने चार्ज पढ़ा ना बेटा, वो एक जगह पर खड़े रहने के लिए नहीं है, मतलब उसको हम लोग स्टडी जो कर रहे हैं वो खड़े रहने पर स्टडी नहीं कर रहे, उसके चाल पर स्टडी कर रहे हैं, उसके चलने पर स्टडी कर रहे हैं, उसके मोशन पर स्टडी कर रहे हैं। तो जब मोशन ऑफ द चार्ज की स्टडी होगी तो हम करंट को पढ़ेंगे। करंट का मीनिंग क्या होता है? What is electric current? कैसे डिफाइन किया जाता है इलेक्ट्रिक करंट को? इलेक्ट्रिक करंट डिफाइन होता है rate of flow of charge से। अब सर ये rate of flow of charge क्या होता है? देखो रेट शब्द कहीं भी आए ना तो आपके माइंड में एक बत्ती जगनी चाहिए, एक, एक बल्ब जगना चाहिए छोटा सा कि रेट शब्द आया। रेट का मतलब जरूर टाइम से कंपैरिजन हो सकता है। यहाँ पे किससे कंपैरिजन हो सकता है? टाइम से। किसका कंपैरिजन हो सकता है?
इलेक्ट्रिक चार्ज का। तो क्या लिखा हुआ है? Rate of flow of electric charge, यानी कितना इलेक्ट्रिक चार्ज फ्लो कर रहा है पर यूनिट टाइम। ऐसा भी कह सकते हो कितनी स्पीड से चार्ज दौड़ रहा है, किसी वायर में, किसी कंडक्टर में कितनी स्पीड से चार्ज दौड़ रहा है, ऐसा भी समझ सकते हो आप करंट को। ज्यादा आसान भाषा में आप इस तरीके से भी समझ सकते हो कि भाई एक वायर है, समझ लो एक पानी की पाइप है जिसके अंदर धीरे धीरे पानी निकल रहा है, और एक पानी की पाइप है जिसमें बहुत तेज बौछार से पानी निकल रहा है। तो दोनों में से किसमें कहोगे कि वाटर करंट ज्यादा है? किसमें कहोगे कि वाटर करंट ज्यादा है? जिसमें ज्यादा बौछार से पानी निकल रहा है हम बोलेंगे भाई उसमें वाटर करंट ज्यादा है। इसी प्रकार दो, दो वायर्स इमेजिन करो, दो तारें इमेजिन करो। पहली वाली तार में एक सेकंड में तीन कुलम का चार्ज निकलता है और दूसरी वाली तार में एक सेकंड में पांच कुलम का चार्ज निकलता है। आप बताओ ज्यादा चार्ज किसमें पास हो रहा है पर यूनिट टाइम? तो भाई दूसरी वाली तार में, क्योंकि पांच कूलम पास हो रहा है एक सेकंड में और उसमें तीन कूलम पास हो रहा था एक सेकंड में। तो कहां करंट ज्यादा हुआ? पांच कूलम वाली वायर में ज्यादा हुआ, यानी दूसरी वाली तार में। समझ में आया करंट क्या होता है? करंट का मीनिंग, करंट का मीनिंग पर यूनिट टाइम कितना ज्यादा चार्ज पास हुआ। इसकी ऐसा यूनिट होती है एम्पियर, कैपिटल ए से डिनोट हो रही है। करंट की, करंट का फॉर्मूला क्या बन गया? चार्ज डिवाइड बाय टाइम बन गया। I is equal to Q by T. And में पूरी फॉर्मूला शीट है, सारे के सारे यूनिट्स भी हैं, है ना। अभी तुम समझते जाओ बस टॉपिक्स को, ज्यादा फॉर्मूले पर फोकस मत करो। फॉर्मूला पूरी शीट बाद में दी गई है कि भाई हमको फॉर्मूला रट्टा मारना पड़ेगा, नहीं रट्टा नहीं मारना पड़ेगा, समझना है। फिजिक्स रटने की चीज नहीं होती, फिजिक्स समझने की चीज होती है भैया। आपने समझ तो लिया ना कि करंट क्या है, कितना चार्ज फ्लो हो रहा है पर यूनिट टाइम, यानी चार्ज अपॉन में टाइम इज कॉल्ड करंट, ठीक है। और करंट को डिनोट बेटा आई से करते हैं, कैपिटल आई से इसका डिनोशन होता है, ठीक है। वन एम्पियर का मतलब क्या हुआ? One ampere of current represent one coulomb of electric charge, that is इतना charge carriers moving in one second. एक सेकंड में एक कूलम का चार्ज अगर चलेगा तो उसे वन एम्पियर का करंट कहेंगे। इस तरीके से डेफिनेशंस पूछी जाती हैं बोर्ड के अंदर कि डिफाइन वन एम्पियर, वन एम्पियर को डिफाइन करिए। तो वन एम्पियर कब डिफाइन होगा? जब चार्ज भी वन कूलम हो और पास भी वन सेकंड में हो रहा हो, तो हम बोलेंगे करंट कितना है, वन एम्पियर का करंट है। इस तरीके से करंट को डिफाइन कर सकते हैं वन एम्पियर के लिए। अगेन ये भी एक स्केलर क्वांटिटी ही होती है, वेक्टर क्वांटिटी नहीं होती। बेशक से करंट के पास डायरेक्शन भी होती है, जी बिल्कुल, करंट किसी दिशा में चलता है, ऐसे चलेगा, ऐसे चलेगा, ऐसे ऐसे ऐसे, किसी दिशा में तो चलेगा ना करंट। तो करंट की दिशा जरूर होती है, लेकिन इसके बावजूद भी वो एक स्केलर क्वांटिटी ही है, वेक्टर नहीं है, क्योंकि वो वेक्टर के अलजेब्रा के रूल्स को फॉलो नहीं करता। सीधी बात, खाली डायरेक्शन हो जाने से कोई वेक्टर नहीं होता, समझना इस बात को। अभी इतनी फिजिक्स आप लोगों ने नहीं पढ़ी है, लेकिन इलेवेंथ में जाकर के, ट्वेल्थ में जाकर के आप और फिजिक्स को पढ़ोगे तब जानोगे इस बात को कि खाली खाली कोई दिशा ले जाने से कि भाई कोई डायरेक्शन में चल पड़ा, ये हो जाने से कोई वेक्टर नहीं हो जाता। वेक्टर होने के लिए वेक्टर की कसौटियों पर कसना पड़ता उसको, खरा उतरना पड़ता उसको।
और वो है वेक्टर का अलजेब्रा। वेक्टर के अलजेब्रा के रूल्स फॉलो करेगा तभी वो वेक्टर कहलाएगा। करंट ऐसा नहीं करता, करंट वेक्टर के अलजेब्रा के रूल्स फॉलो नहीं करता, इसलिए वो स्केलर क्वांटिटी है। बाकी डिटेल बारहवीं में जाकर के आपको मिलेगी। छोटे छोटे यूनिट्स भी जरा देख लेते हैं कौन कौन से। वन माइक्रो एम्पियर, अगेन टेन की power minus six ampere, milli ampere होगा बेटा ये, और ये भी मेगा एम्पियर टेन की पावर माइनस थ्री, मिली के लिए टेन की पावर प्लस सिक्स मेगा के लिए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट चीज जो आती है वो है भाई डिवाइस, जिससे कि आप लोग मेजर करोगे किसको, करंट को। करंट को मेजर करने के लिए जो डिवाइस यूज होता है उसे कहते हैं एमीटर, और उसे हमेशा सीरीज में ही कनेक्ट करते हैं। ये एक सीरीज डिवाइस ही है, यानी आपने अगर किसी वायर के अंदर देख लीजिए भाई, किसी वायर के अंदर आपने करंट फाइंड करना हो कि भाई इस वायर में कितना करंट है, तो बस यहां पर आपने एक एमीटर जोड़ देना है, खत्म। यहां पे आपने क्या जोड़ देना है, एक एमीटर जोड़ देना, ये बता देगा किसी ब्रांच में कितना करंट है। ये बताने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होगा, ये भाई रिस्पॉन्सिबल होगा। क्लियर है बात, क्लियर है बात, ठीक है ना। तो एमीटर आपको बता देगा कितना करंट पास हो रहा है, इस तरीके का दिखता है ये, ये इसकी शक्ल है, है ना। चलिए, दो प्रकार के सर्किट होते हैं, एक होता है ओपन सर्किट, एक होता है क्लोज्ड सर्किट। ओपन सर्किट का मतलब ये होता है करंट नहीं चल रहा। देखो करंट यहां पर मैंने जीरो लिखा हुआ है और यहां पर आपको डॉट नहीं दिखेगा, बल्ब आपको बुझा हुआ दिखेगा, बेशक से आपने बैटरी जोड़ रखी होगी इसके बावजूद भी। लेकिन अगर एक क्लोज्ड सर्किट है तो सबसे पहले तो आपको यहां पे स्विच जो है उसके बीच में डॉट दिखेगा, इसका मतलब होता है क्लोज सर्किट हो गया ये, यानी स्विच ऑन हो गया है। डॉट लगने का मतलब होता है स्विच का ऑन हो जाना, ये ऑन की स्थिति है, ये ऑन की स्थिति है, और ये क्या है, ये ऑफ की स्थिति है। समझ में आया ना? तो कोई करंट नहीं चलेगा, बल्ब भी नहीं चलेगा। लेकिन जैसे ही करंट चलना चालू हुआ, देखो यहाँ पे करंट नॉन जीरो हो गया, देखो बल्ब भी जलना चालू हो गया। इस प्रकार से आप समझ सकते हो। देखो लिखा भी हुआ है, अनक्लोज्ड या ओपन स्विच का मतलब यह हुआ कि करंट नहीं फ्लो कर रहा है, क्लोज्ड या कंटिन्यूअस पाथ का मतलब यह हुआ कि करंट फ्लो करेगा। चलते हैं भाई, बात करते हैं पोटेंशियल डिफरेंस पर। ये पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है? देखो अभी तक हम ये बात कर रहे हैं कि करंट चलेगा, करंट नहीं चलेगा, लेकिन ये तो सवाल पूछा ही नहीं कि करंट चलेगा क्यों, <laughs> है ना भाई। आपके मन में सवाल भी आएगा, यार करंट कभी बात कर रहे हो चल रहा है, कभी बात कर रहे हो नहीं चल रहा है, लेकिन चल ही क्यों रहा है? ये चार्ज मोशन कर ही क्यों रहा है? चार्ज मोशन करवाया जा रहा है, अपने आप नहीं कर रहा है। चार्ज कभी अपने आप मोशन नहीं कर सकता। चार्ज एक रैंडम मोशन जरूर करता है। चार्ज एक यानी इलेक्ट्रॉन है अगर एक, तो रैंडम मोशन जरूर करता है, ऐसे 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 घूम के वापस आ जाएगा अपनी जगह पर। लेकिन क्या इसको आप मोशन कहोगे? क्या ये एक कंटिन्यूअस मोशन है? क्या ये करंट को जन्म दे पाएगा? नहीं बेटा, ये करंट को जन्म नहीं दे पाएगा। करंट को अगर जन्म दिलवाना है, यानी करंट अगर आपको चलवाना है, तो आपको चाहिए होगा पोटेंशियल का डिफरेंस। अब ये पोटेंशियल का डिफरेंस क्या होता है? पोटेंशियल का डिफरेंस आप इस तरीके समझ सकते हो।
पोटेंशियल का डिफरेंस आप इस तरीके से समझ सकते हो। देखो भाई, एक टैंक है जिसके अंदर पानी ऊपर तक भरा हुआ है, दूसरा टैंक है जिसमें पानी आधे से भी थोड़ा कम भरा हुआ है। तो आपको क्या लगता है कहाँ से कहाँ करंट फ्लो करेगा? ऑब्वियसली आपको समझ में आ रही होगी बात कि भाई हायर लेवल से लोअर लेवल की तरफ क्या करेगा, करंट फ्लो करेगा। सही बात है कि नहीं? हायर लेवल से यानी, यानी यहाँ से करंट चल के यहाँ पर आएगा। इसी प्रकार बैटरी का एक टर्मिनल जो होता है ना पॉजिटिव वाला, वो हायर पोटेंशियल पर होता है, और जो दूसरा टर्मिनल होता है ना माइनस वाला, वो लोअर पोटेंशियल पर होता है। देखो लिखा हुआ है positive terminal of the battery is at higher potential, negative terminal of the battery is called lower potential. तो सिमिलरली जैसे यहाँ पर ज्यादा बड़े लेवल से छोटे लेवल पर पानी आया, हायर से लोअर लेवल पर आया, ऐसे ही हायर से लोअर पोटेंशियल की तरफ करंट चलता है जी। तो करंट की चाल कहाँ से कहाँ होगी? प्लस से निकल के माइनस की तरफ होगी। तो बैटरी का, बैटरी का एक सिरा पॉजिटिव है और एक सिरा नेगेटिव है। बैटरी का एक सिरा पॉजिटिव है, एक सिरा नेगेटिव है, तो पॉजिटिव से करंट चलेगा और जाएगा जाएगा जाएगा, अपना काम करेगा, है ना, और वापस आ जाएगा। इस तरीके से करंट चलता है। समझ में आया? समझ में आया? करंट पॉजिटिव से चल के और नेगेटिव में आ जाएगा। क्लियर बात? तो अब बात यह आती है कि यार ये पोटेंशियल डिफरेंस क्या चीज होती है। तो देखो यार, बेसिकली जब सर्किट में करंट चलता है तो चार्ज ही तो चल रहा है, यानी चार्ज अपने आप नहीं चल रहा है, बैटरी उसको दे रही है एनर्जी, बैटरी उसको दे रही है एनर्जी, और एनर्जी वर्क डन के फॉर्म में ही दिया जाता है, डायरेक्ट एनर्जी नहीं दे सकते आप, है ना। आपने क्लास नाइन्थ के अंदर कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा वर्क का भी और एनर्जी का भी, और आपने एक चीज देखी थी कि भाई किसी बॉडी में अगर एनर्जी लेके आनी हो, हमें इस, मेरे को इस पेन के अंदर मान लो एनर्जी ट्रांसफर करनी है अपने हाथ से, मेरे अंदर एनर्जी है, मुझे इसमें देनी है, मुझे इसको चलाना है, मुझे इसको उठाना है, तो मुझे वर्क डन करना पड़ेगा इस पर। बिना वर्क डन किए मैं इसमें एनर्जी नहीं भर सकता, बिना वर्क डन किए मैं इसकी स्पीड को बढ़ा घटा नहीं सकता। तो इसी प्रकार चार्ज भी अपने आप नहीं चल सकता, उसे भी एनर्जी मिलती है। एनर्जी कौन देता है? बैटरी देती है। समझ गए ना? तो लिखा हुआ है यहाँ पे work done on a unit positive charge from one point to other, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक चार्ज को ले जाने पर जो वर्क डन उस पर किया जाता है, that is called potential difference. और कोई पोटेंशियल डिफरेंस कोई नई चीज नहीं होती, वो वर्क डन ही होता है। अरे भैया पोटेंशियल डिफरेंस और कोई बड़ी चीज नहीं है, कोई बहुत पुराने, कहीं आपको पुरानी किताबें खोल के देखनी पड़े लाइब्रेरी में जाकर के, है ना, और जाला वाला झाड़ना पड़े मकड़ी का, उसके बाद कुछ निकल करके दैट इतना कोई मुश्किल नहीं है पोटेंशियल डिफरेंस को समझना। वोल्टेज का मतलब या पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब, पोटेंशियल डिफरेंस का दूसरा नाम वोल्टेज होता है, पोटेंशियल डिफरेंस का दूसरा नाम वोल्टेज होता है। तो इसको समझना, इस, इसको समझना इतना मुश्किल नहीं है। वोल्टेज का मतलब वर्क डन ही है, पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब काम करना ही है, किस पर? चार्ज पर। करता कौन है? बैटरी। क्यों करती है? उसको चलाने के लिए। अब बोलो कोई सवाल हो तो, ठीक है ना। तो आप फॉर्मूला भी देख सकते हो क्या है पोटेंशियल का, वर्क डन अपॉन में चार्ज। अरे चार्ज पर जो काम हो रहा है उसी को बोलेंगे voltage. Voltage is work done per unit charge, voltage is work done per unit charge. कितना काम हो रहा है चार्ज पर उसको घुमाने में, बस उसी को कहते हैं वोल्टेज, ठीक है जी। W बाय क्यू से डिनोट होगा, एसआई यूनिट उसकी है वोल्ट, वी से ही डिनोट होती है। वोल्टेज यूनिट, वोल्टेज क्वांटिटी है वो भी वी से डिनोट होती है, और वोल्ट्स यूनिट है वो भी वी से ही डिनोट होती है। तो कभी-कभी बच्चा कंफ्यूज हो जाता है कि सर ये कौन सा वाला वी है, तो भाई दोनों ही वी है, अब क्या करें, दोनों ही वी हैं। एसआई यूनिट वोल्ट है उसको भी वी से डिनोट करते हैं, और जो पोटेंशियल डिफरेंस या वोल्टेज है उसको भी वी से ही डिनोट करते हैं। अब ऐसा ही है भाई, <laughs> ऐसा ही है, कुछ नहीं कर सकते। एनसीईआरटी खोल के देख लो आप, यही है, ठीक है। लिखा हुआ है भाई वन वोल्ट की डेफिनेशन क्या होगी, तो भाई वन वोल्ट कब आएगा? जब वर्क डन भी वन जूल का होगा। भाई वर्क डन जूल में होता है, एनर्जी भी जूल में होती है। जब वर्क डन भी वन जूल का होगा और वन कूलम के चार्ज पर ही होगा, तब बोलेंगे कि वन वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस है। देखो लिखा हुआ है one joule of work is done in bringing one coulomb of positive charge from infinity to a point in electric field, then the potential difference at that point is one volt. इस तरीके से आप इसको डिफाइन करते हो। ये भी एक स्केलर क्वांटिटी ही है। आगे चलते हैं भाई, वोल्ट मीटर एक इंस्ट्रूमेंट है जिससे कि आप वोल्टेज को मेजर करते हो, और वोल्टेज मेजर होती है पैरेलल में लग करके। जब वोल्ट मीटर पैरेलल में लगता है तभी वो वोल्टेज को मेजर कर पाता है, यानी ये एक पैरेलल डिवाइस है। अगेन बिल्कुल सेम दिखता है जैसा एमीटर दिखता है, ठीक है नहीं, सुई इसके अंदर होगी इस तरीके से और ये अपनी वोल्टेज को नाप रहा होगा जितनी भी वोल्टेज होगी, ठीक है ना। और ये भी आप देख चुके हो। कन्वेंशनल सिंबल्स पर चलते हैं, जब भी देखो सर्किट बनाना होगा आपको, मैं एक सिंपल सर्किट बना के आपको दिखाता हूं। एक सिंपल सर्किट डायग्राम आप देख सकते हो। मैं इन्हीं इन्हीं सब सिंबल्स को यूज करते हुए एक सिम, एक सिंपल सर्किट डायग्राम बनाता हूं। देखो यहां पे बैटरी का सिंबल क्या है, ये वाला, तो मुझे बैटरी का सिंबल तो चाहिए होता है। कोई भी सर्किट, हमेशा ध्यान रखना, कोई भी सर्किट चार चीजों से मिलकर बनता है। कोई भी सर्किट चार चीजों से मिलकर बनता है। एक कोई डिवाइस होगा भाई, आपका एसी हो सकता है, टीवी हो सकता है, बल्ब हो सकता है, फैन हो सकता है, बहुत सारी चीजें हैं, कोई भी हो सकती है, ठीक है ना। कोई ना कोई डिवाइस होगा, वायर्स होंगी जिन पे करंट दौड़ता हुआ आएगा, है ना, बैटरी होगी जो कि एनर्जी का सोर्स का काम करती है, यानी पोटेंशियल डिफरेंस देती है, भगाने का काम करती है चार्ज को, है ना। और चौथी चीज क्या, चौथी चीज स्विच, ताकि आप कभी भी ऑन या ऑफ कर सको, है ना। ये बेसिक चीजें, ये तो होनी चाहिए। इसके अलावा भी कुछ चीजें आप चाहो तो जोड़ सकते हो, मैं आपको दिखा देता हूं। देखो मान लेते हैं कि भाई ये कोई डिवाइस है, ये डिवाइस दिखाने का तरीका होता है आर लिख सकते हो आप ऊपर, यानी रेजिस्टेंस, ठीक है जी।
यहाँ पे मैंने एक एमीटर भी लगा दिया ताकि मैं करंट नाप सकूँ। तो फिर ये मैंने बैटरी लगा दी, ये मैंने एक स्विच लगा दिया, ठीक है जी, स्विच ऑन कर दिया, plus minus battery, plus minus ammeter, और इसके पैरेलल में लगा हुआ वोल्ट मीटर। मैंने कहा था ना आपको कि वोल्ट मीटर एक पैरेलल में लगा हुआ डिवाइस है और सीरीज में लगने वाले डिवाइस का नाम है एमीटर। कोई दिक्कत तो नहीं, बस इतना ही तो चाहिए, इतना ही चाहिए। एनर्जी का सोर्स आ गया, हाँ आ गया, वायर आ गई, हाँ आ गई, डिवाइस आ गया, बिल्कुल आ गया, स्विच आ गया, हाँ जी वो भी आ गया, खत्म हो गया। एक सिंपल सर्किट ऐसे बनता है, कोई समस्या? सिंबल्स का यूज आप कर सकते हो, एक सेल के लिए आप एक ही दिखाओगे, है ना, बैटरी के लिए आप मल्टीपल सेल्स दिखाओगे। अगर प्लग की ओपन है तो बीच में डॉट मत लगाना, प्लग की क्लोज्ड है तो बीच में डॉट दिखाना, यानी स्विच ऑन है। वायर का जॉइंट इस तरीके से, वायर अगर क्रॉस नहीं कर रही बिना जॉइंट के, यानी एकदम टप रही है ऊपर से, तो टपते हुए दिखा दो, ऐसे टाप रही है इसके ऊपर से, है ना, टाप टापना मतलब कूद के जाना है ना, तो कूद के जा रही है, ठीक है ना। इलेक्ट्रिक बल्ब ऐसा सिंबल आप दिखा सकते हो, रेजिस्टेंस ऐसे दिखा सकते हो, वेरिएबल रेजिस्टेंस ऐसे दिखा के एरो दिखाते हैं, एम मीटर, वोल्ट मीटर बीच में ए वी, है ना, और फ्यूज को इस तरीके से दिखाया जाता है, ठीक है जी। तो ये था आपका सिंपल इलेक्ट्रिक सर्किट। आगे चलते ओम्स लॉ की बात करते हैं। या जी ओम्स लॉ क्या है? ओम्स लॉ रिलेशनशिप है वोल्टेज और करंट के बीच का। एक्चुअली में दोनों ही डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं। इसका मीनिंग क्या है मैं आपको फील के साथ समझाता हूँ। देखो भाई, जितनी ज्यादा वोल्टेज लगाओगे, यानी जितनी ज्यादा एनर्जी वाली बैटरी लगाओगे, क्या उतना ही ज्यादा चार्ज तेज नहीं चलेगा क्या? यानी उतना ही ज्यादा करंट नहीं आएगा क्या? आएगा। तो यानी सीधी सी बात हो गई कि वोल्टेज और करंट आपस में क्या हो गए? प्रोपोर्शनल हो गए। सही बात है कि नहीं? ये कहता है ओम्स लॉ, यही है ओम्स लॉ। बस देखो लिखा हुआ है, electric current flowing through a conductor is directly proportional to the potential difference across, across its ends, provided the physical condition like temperature, pressure वगैरह चेंज नहीं होने चाहिए, है ना भाई। अगर टेम्परेचर में कोई चेंज आ गया तो ओम्स लॉ वैलिड नहीं होता। ओम्स लॉ वैलिडिटी तभी है जब आप टेम्परेचर बराबर रखो, चेंज नहीं, ठीक है। V प्रोपोर्शनल I, और फॉर्मूला जो बनता है वो बनता है V is equal to I R. ये फॉर्मूला है, इसमें आर जो है वो एक कांस्टेंट है। इस फॉर्मूले के लिए आर जो है वो कांस्टेंट है। आर मतलब होता है रेजिस्टेंस। आइए समझते हैं कि रेजिस्टेंस क्या चीज होती है। नेक्स्ट टॉपिक आपका यही है, रेजिस्टेंस, है ना। ओम्स लॉ समझ में आ गया, वी और I R equal होते हैं, V is equal to I R, यानी वोल्टेज करंट दोनों क्या है, प्रोपोर्शनल है। रेजिस्टेंस पर आते हैं। रेजिस्टेंस किसी भी कंडक्टर की प्रॉपर्टी हो सकती है, कि वो मूविंग चार्ज को अपोज करे। अब आप सोचते होगे कि अपोज करने वाला कौन आ गया। अब अच्छा वाला चार्ज चल रहा था, एक हैप्पी हैप्पी फैमिली चल रही थी, है ना, हँसी खुशी काम चल रहा था सर, ये रुकावट पैदा करने वाला कौन आ गया? भाई रुकावट पैदा करने वाले दूसरे एटम्स भी हैं। आपको क्या लगता है अगर इलेक्ट्रॉन चल रहा है तो बस वो बड़े प्यार से चलता ही रहेगा, चलता ही रहेगा, चलता ही रहेगा, उसको रोकने वाले नहीं होंगे क्या? बिल्कुल होंगे। अगर इलेक्ट्रॉन चलता है तो उसके रास्ते में बहुत सारे एटम्स खड़े हैं। एटम का मतलब प्रोटॉन्स खड़े हैं, न्यूट्रॉन्स खड़े हैं, अन्य इलेक्ट्रॉन्स खड़े हैं, जो कहीं रिपल्शन, कहीं अट्रैक्शन, कहीं कोलिजन भी होता है। इस चक्कर में इलेक्ट्रॉन अपनी energy time to time lose करता जाता है, इसलिए उसको रेजिस्टेंस कह रहे हैं, रुकावट। रेजिस्टेंस की हिंदी होती है रुकावट, ठीक है। लिखा हुआ है the property of a conductor by virtue of which it opposes the flow of electric current. Current को क्या करने वाला? अपोज करने वाला, ठीक है जी। Through it is called its resistance. ऐसा यूनिट क्या होती है? ओम होती है, है ना। और आप जैसे V is equal to I R लिखते हो, है ना, ऐसे यहां से R को V by I भी लिख सकते हो, लेकिन ये इसका खुद का फॉर्मूला नहीं है, इसका फॉर्मूला इसकी डिपेंडेंसी पर आएगा, बाद में बात करेंगे। फिलहाल ये कांस्टेंट है, फिलहाल ये जो R है ये कांस्टेंट है यहां पे, है ना। V is equal to I R में R एक कांस्टेंट है, R यहां पे चेंज नहीं कर रहा, लेकिन अभी करेगा, अभी बात करेंगे इस बारे में। R भी है जो चेंज कर सकता है, ठीक है जी। ये एक स्केलर क्वांटिटी है अगेन, ठीक है, ओके। देखो भाई एक ग्राफ बना हुआ है यहां पे VI का, एक्चुअली में ये VI नहीं है, ये IV का ग्राफ है। अगर मैं यहां पर एक VI का ग्राफ भी बना दूं तो इस पर कुछ सवाल आते हैं, जैसे कि हमेशा ये बात समझना कि भाई जो V है और I है ये दोनों आपस में क्या है, प्रोपोर्शनल है। तो चाहे IV ग्राफ बनाओ चाहे VI ग्राफ बनाओ, ये आएगा तो हमेशा स्ट्रेट लाइन ही, हाँ या ना? हाँ या ना भाई, आएगा तो हमेशा स्ट्रेट लाइन ही ना। V प्रोपोर्शनल I है ना, या फिर I प्रोपोर्शनल V, कोई फर्क नहीं है, एक ही बात है। जब दोनों एक दूसरे के प्रोपोर्शनल हो तो कोई फर्क नहीं होता इस बात पे, है ना भाई, सही बात है कि नहीं? लेकिन एक जगह पर फर्क आएगा जब आप ऐसे ग्राफ का स्लोप निकालोगे, है ना। स्लोप निकालना मैं आपको सिखा देता हूं। अगर आप VI का स्लोप निकालते हो, है ना, V और I, यानी Y एक्सिस पर आपने क्या रखा हुआ V और X एक्सिस पर आपने क्या रखा हुआ I, तो अगर आप इसका स्लोप निकालते हो, पहले मैं काम करता हूं स्लोप का मीनिंग आपको समझाता हूं। स्लोप का मीनिंग होता है बेटा Y में चेंज डिवाइड बाय X में चेंज, यानी दो Y की वैल्यू डिवाइड बाय दो X की value, y2 minus y one upon में x2 minus x one. Similar, similar तरीके से आप ये समझ सकते हो कि भाई अगर हम स्लोप VI का निकालेंगे तो ऊपर रखेंगे डेल्टा वोल्टेज और नीचे रखेंगे डेल्टा करंट। आपको क्या लगता है जब डेल्टा V यानी वोल्टेज की दो वैल्यूज आपस में माइनस होंगी और करंट की भी दो कोई वैल्यूज आपस में माइनस होंगी, भाई बहुत सारी रीडिंग लेंगे ना हम, आप समझ रहे हो ये ग्राफ कैसे बनेगा? ये ग्राफ बनेगा जब हम बहुत सारी रीडिंग्स लेंगे, है ना। तो हो सकता है यहां पर, यहां पर तो जीरो कॉमा जीरो है, है ना, थोड़ा सा आगे जाए यहां पर, है ना, तो यहां पर कुछ V1 एक्स पहले वाई बाद में, है ना? I one we one आए, और ऐसे यहाँ पर क्या आए? आई टू वी टू आए। समझ पा रहे हो? समझ पा रहे हो? ये आई टू, ये I one, ये we one, ये we to. समझ पा रहे हो भाई? कुछ दो वोल्टेज की वैल्यूज आ सकती हैं, कोई दो करंट की वैल्यूज आ सकती है, सही बात है कि नहीं? तो V two minus V one upon में I two minus I one, है ना? क्या यही स्लोप नहीं है क्या? बिल्कुल यही स्लोप है। तो भाई आप एक बात बताओ, अगर, अगर डेल्टा वी और डेल्टा आई को मैं डिवाइड कर दूँ तो क्या ये, क्या ये रेजिस्टेंस नहीं है क्या? क्या V by I, क्या V by I resistance नहीं होता क्या? बोलो भाई, क्या V by I voltage upon में करंट ही तो रेजिस्टेंस होता है। तो यानी अगर आप स्लोप निकालोगे, एक वी आई ग्राफ का अगर आपने स्लोप निकाला तो आपको क्या मिलती है? रेजिस्टेंस मिलती है। इस बात को ध्यान रखना भाई, ठीक है ना? सवाल भी आएँगे इस प्रकार से, ठीक है? अपने पास नोटेड रखना इन सब चीजों को। आगे चलते हैं, हम बात करते हैं कि जो रेजिस्टेंस है, अभी तक तो ये कांस्टेंट था, लेकिन क्या ये एक यूनिवर्सली कांस्टेंट चीज है क्या? नहीं, ये यूनिवर्सल कांस्टेंट नहीं है, ये कई सारी और चीजों पे भी डिपेंड करता है। उसमें से चार चीजें मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर जो कि एनसीईआरटी के अंदर लिखी हुई है। पहली, लेंथ। आप इन दो तारों को कंपेयर करो जरा, ये L1 तार, ये L2 तार, ये लेंथ वन, ये लेंथ टू। भाई कौन सी लेंथ बड़ी है? ऑब्वियसली ऊपर वाली लेंथ जो वो बड़ी है, तो भाई इसकी रेजिस्टेंस भी ज्यादा होगी, इसकी रेजिस्टेंस भी ज्यादा होगी, इसकी रेजिस्टेंस क्या होगी? कम होगी, यानी आर वन बड़ा होगा, are to छोटा होगा। तो पहली प्रॉपर्टी क्या है? पहली प्रॉपर्टी है length of the wire. Length जितनी लंबी होगी रेजिस्टेंस उतनी ज्यादा होगी, यानी resistance is proportional to length, ऐसा लिख सकते हैं हम कि नहीं? इसका यही तो मतलब होता है भाई, जितनी ज्यादा लेंथ होगी उतनी ज्यादा रेजिस्टेंस होगी, लंबाई जितनी ज्यादा रुकावट उतनी ज्यादा। सिंपल बात, क्लियर है? बढ़िया, क्लियर है। आगे बढ़े, नेक्स्ट है एरिया। एरिया मतलब कौन सा एरिया? इसको बोलते हैं area of cross section. Area मतलब तार की मोटाई, यह है तार की लंबाई, लेंथ माने तार की लंबाई और एरिया मतलब तार की मोटाई। तार मोटी कितनी है, तार मोटी कितनी है। अब आप देखो यहाँ पर ये जो एरिया है, ये वाला, ये एरिया, ये चमका रहा हूँ मैं यहाँ पे, देखो ये वाला एरिया और ये वाला एरिया, फर्क बताओ जरा, फर्क बताओ जरा, कौन सा एरिया बड़ा कौन सा छोटा बताओ। है तो सर्कल का एरिया ही, अरे साइड से तो वायर सर्कल ही होती है, सिलेंडर है ना एक वायर, और एक वायर सिलेंडर है कि नहीं? तो साइड से तो, साइड से तो सर्कल ही होगी ना वो। इधर से देखो, चलो ये वा-, ये वायर समझ लो, इधर से देखो क्या ये सर्कल नहीं दिख रहा क्या? सर्कल है ना, पाई आर स्क्वायर होती है। मैं वही पूछ रहा हूँ आपसे, ये एरिया बड़ा कि ये बड़ा? तो आप बोलेंगे ए वन बड़ा। तो भाई जितना एरिया ज्यादा होगा ना, रेजिस्टेंस उतनी कम होती है। उल्टा हिसाब है, उल्टा हिसाब है।
एरिया यहाँ ज्यादा है ना तो रेजिस्टेंस यहाँ क्या होगी बेटा, कम होगी, और एरिया यहाँ कम है ना तो रेजिस्टेंस यहाँ पर क्या होगी, ज्यादा होगी। समझ गए? समझ गए? माने जितनी लंबी तार उतनी ज्यादा रुकावट, जितनी पतली तार उतनी ज्यादा रुकावट। समझ गए? अगर आप चाहते हो कि रुकावट कम से कम हो, करंट ज्यादा से ज्यादा निकले, तो भाई तार को छोटी रखो और तार को मोटी रखो। छोटी मोटी तार होगी बहुत बढ़िया रहेगी, छोटी मोटी तार है, ज्यादा बड़ी तार, छोटी मोटी तार रखो। छोटी मोटी तार का मतलब करंट क्या आएगा, ज्यादा आएगा। ठीक है जी, तो ये तो हो गए दो, इसके अलावा दो और है, दो और है। एक है नेचर ऑफ द मटेरियल, इसको रेजिस्टिविटी भी कहते हैं बेटा, है ना, अभी अभी इसके बारे में बताऊँगा मैं आपको। इसको रेजिस्टिविटी भी कहते हैं और रेजिस्टिविटी को रो से डिनोट करते हैं, रो, ये सिंबल है रो। सिंबल का नाम भी लिख देता हूँ, सिंबल का नाम है रो। ठीक है जी, सिंबल का नाम है rho. Nature of the material यानी रेजिस्टिविटी, रेजिस्टिविटी क्या है, रो है। कहते हैं कि भाई जो कंडक्टर्स होते हैं ना, उनकी रेजिस्टिविटी काफी लो होती है, जो सेमीकंडक्टर्स होते हैं उनकी ठीक ठीक होती है, और जो इंसुलेटर्स होते हैं ना उनकी रेजिस्टिविटी बहुत ज्यादा होती है। भाई नेचर ऑफ द मटेरियल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है। आप खुद सोचो, हम यहाँ पर लंबाई मोटाई की बातें कर रहे हैं, लंबाई मोटाई छोड़ो, अगर मैं आपको एक लकड़ी लाके दे दूँ, क्या उससे करंट पास करवा के दिखा दोगे? अगर मैं आपको कांच की वायर लाके दे दूँ, क्या उससे करंट पास करवा के दिखा दोगे? अरे इंसुलेटर है भाई, कहाँ से पास करवाएगा? मैं रबड़ की तार ला दूँ, कहूं लेकर कर करंट पास, आप समझ रहे हो ना? तुम क्या लेंथ और एरिया नापते रहोगे उसका? क्या सबसे बड़ी चीज मटेरियल है भैया, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ही नेचर ऑफ द मटेरियल है, and that is called resistivity. इसलिए इसको अच्छे से समझना। रेजिस्टिविटी का मतलब होता है ये एक मटेरियल डिपेंडेंट प्रॉपर्टी है, यानी हर मटेरियल की रेजिस्टिविटी अलग-अलग होती है और इंसुलेटर्स की सबसे ज्यादा होती है। लिखा हुआ ना, इंसुलेटर्स की हैविंग वेरी लार्ज रेजिस्टेंस, क्यों? क्योंकि रेजिस्टिविटी ज्यादा। रेजिस्टेंस ज्यादा क्यों है? क्योंकि रेजिस्टिविटी ज्यादा है। तो करंट अपने आप क्या निकलेगा, बहुत कम निकलेगा, है ना। इसका मीडियम मीडियम है और इसकी रेजिस्टेंस अगर लेस है तो वो इसलिए क्योंकि इसकी रेजिस्टिविटी लेस है, और करंट यहाँ पर क्या निकलेगा, ज्यादा ज्यादा निकलेगा, तभी तो वो कंडक्टर कहलाएगा। समझे कि नहीं समझे? अभी बहुत सारे मटेरियल का डिस्कशन आपके साथ करता हूँ, ठीक है। और चौथा है टेम्परेचर। टेम्परेचर के लिए कोई फॉर्मूला सच नहीं है, पहले ही बता दूँ, आप इतना समझ लो बस, टेम्परेचर अगर ज्यादा होगा तो रुकावट ज्यादा होगी, इतना समझ लो बस, इतना काफी है, इतना काफी है, ठीक है। और फॉर्मूला बना दिया गया बेटा, देखो देखो, देखो जरा, मैं, मैं खुद लिख देता हूँ। एक आर प्रोपोर्शनल एल है और एक R inversely proportional to A है, दोनों को ज्वाइन कर दिया, ज्वाइन करके ये बन गया R proportional L by A. कोई समस्या? प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाऊँगा, इक्वल टू लगाऊँगा तो एक कांस्टेंट भी ऐड करूँगा यहाँ पे, rho, rho L by A. ये फॉर्मूला है रेजिस्टेंस का।
रो एल बाई आर बराबर रो एल बाई आर बराबर रो एल बाई आर बराबर rho L by resistance is equal to resistivity times the length divided by area, यानी मोटाई, लंबाई ऊपर मोटाई नीचे। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं रेजिस्टिविटी की। तो भाई रेजिस्टिविटी क्या है, मैंने अभी अभी बताया आपको, ये मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है। अलग अलग मटेरियल होंगे तो सबकी अपनी अपनी अलग अलग रेजिस्टिविटी होगी। कोई मटेरियल करंट को ज्यादा रोकने की इच्छा रखता है तो उसकी रेजिस्टिविटी ज्यादा होगी, कोई मटेरियल करंट को कम रोकने की इच्छा रखता है तो उसकी रेजिस्टिविटी क्या होगी, कम होगी। Basically it is a material dependent property. मैं यहां पे लिख देता हूं इस बात को, क्या है ये, क्या है भाई ये, ये एक मटेरियल डिपेंडेंट प्रॉपर्टी है। और क्या लिखा हुआ है, it refers to resistance of a conductor of unit length and unit cross sectional area, यानी R is equal to rho L by A है मान लो, हाँ है। अगर हम पुट करें लेंथ को वन मीटर और एरिया को वन मीटर स्क्वायर कर दूं, कर दूं पुट करूं, आ जाओ। R is equal to rho के बराबर हो जाएगा, देख वन बाय वन कर रहा हूं इसको, है ना, तो रो आर के ही तो बराबर हो गया, तो यही लिखा हुआ है, यही लिखा हुआ है यहां पे। कह रहा है it refers to resistance of a conductor of unit length and cross section area, यानी अगर आपने, आपने एक मीटर की तार ले ली और वन मीटर स्क्वायर एरिया की मोटाई ले ली उस तार की, तो रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी में कोई फर्क नहीं है, दोनों एक ही है, ठीक है ना। ऐसा करके टेक्निकली डिफाइन किया गया इसको। एस आई यूनिट इसकी होती है ओम मीटर। ये कैसे आई मैं आपको निकालनी सिखाऊंगा, ये ओम मीटर एसआई यूनिट कैसे आई मैं आपको निकालनी सिखाऊंगा। रेजिस्टेंस की आपको पता है ओम होती है, रेजिस्टिविटी की होती है ओम मीटर। कैसे समझाऊंगा। ये भी नेचर और टेम्परेचर पर डिपेंड करती है, इसकी डिपेंडेंसी अलग है, लेकिन तो आपको दोनों ध्यान में रखने हैं। रेजिस्टेंस चार चीजों पर डिपेंड करती है, length, area, material, temperature. Resistivity दो चीजों पर डिपेंड करती है, कोई फॉर्मूला नहीं है, कोई फॉर्मूला आपको याद भी नहीं करना, कोई वैल्यू भी याद नहीं करनी आपको, सिर्फ कॉन्सेप्ट आपको पढ़ना है। रेजिस्टिविटी दो चीजों पर डिपेंड करती है, नेचर ऑफ द मटेरियल और टेम्परेचर, बस। आगे चलते हैं, resistivity of different materials. NCERT के अंदर ये टेबल बनी हुई है, आप चाहे तो एनसीईआरटी के वो पीली वाली टेबल देख सकते हो, याद नहीं करनी, याद नहीं करनी, आप वैल्यूज को देखो एक बार जरा। सिल्वर की वैल्यू देखो क्या है, 1.5 पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर माइनस एट, माइनस एट, दस की पावर माइनस एट, ये काफी छोटी है, काफी छोटी है। और एक बार जरा ग्लास देखना, ग्लास टेन की पावर नाइन, क्वार्ट्स देखना जरा टेन की पावर सेवनटीन, है ना। और ये भाई कौन सा है, ये है हार्ड रबर, रबर, रबर तो अच्छा खासा इंसुलेटर होता है, टेन की पावर थर्टीन। तो आप देख रहे हो, आप देख रहे हो, सीधी सी बात यह है कि भाई जो रो लो होगा वही लोग कंडक्टर्स होंगे, हाँ कि ना? अगर रो मीडियम होगा तो वो अलॉय या सेमीकंडक्टर का काम कर सकते हैं। अगर रो ज्यादा होगा तो वो इंसुलेटर का काम करेंगे, हाँ कि ना? समझ में आ रही है बात? वैल्यूज देख करके आप एनालाइज भी कर सकते हो कि कौन सा मटेरियल हमको एज अ कंडक्टर यूज करना चाहिए और कौन सा मटेरियल हमको एज अ इंसुलेटर यूज करना चाहिए। तो साइंटिस्ट लोग यही करते हैं, साइंटिस्ट लोग इस टेबल की हेल्प लेते हैं और डिसाइड करते हैं कि भाई इसको हम इंसुलेटर की तरह से प्रयोग करेंगे, इसको हम कंडक्टर की तरीके से प्रयोग करेंगे। अब मैं आपको यूनिट निकालनी सिखाता हूं जो हमने इस रो की देखी थी अभी अभी। देखो भाई, आप ऐसा यूनिट निकालने जा रहे हैं, किसका? रेजिस्टिविटी का। तो ये कैसे आएगा? आपको फॉर्मूला पता है, R is equal to rho L by, है ना, इसी फॉर्मूला में ये रो आता है, सही है। तो आप इसकी यूनिट छोड़ दो, नहीं पता ना, नहीं पता सर, बाकियों की पता है, बाकियों की पता है, हाँ सर इसकी पता है, ओम होती है, ओम, इसकी नहीं पता, ठीक है छोड़ दो। लेंथ की क्या होती है? मीटर। एरिया की क्या होती है? मीटर स्क्वायर। एक मीटर से एक मीटर कट गया, ये मीटर जाएगा रो के साथ, ये बन जाएगा, सॉरी ओम के साथ, और ये बन जाएगा ओम मीटर। यही यूनिट है। देखो देखो ओम मीटर, ओम मीटर है कि नहीं? समझ में आया कैसे आया? भाई जिसकी पता है उसकी लिख दे, जिसकी नहीं पता उसकी छोड़ दे, क्रिस क्रॉस करके आंसर आप निकाल सकते हो, ठीक है ना। मीटर से एक मीटर कट गया, वो मीटर जाके वहाँ मल्टीप्लाई हो गया, खत्म खत्म जी खत्म। क्लियर है बात, समझ में आया? इस तरीके से काम करना है, ठीक है। चलिए अब सीरीज और पैरेलल की बातें कर लेते हैं। देखो भाई, सीरीज और पैरेलल की बातें ना mind map के थ्रू प्रैक्टिस नहीं हो सकती। You can not master it using a mind map, specially on these two topics, series और पैरेलल। आपको इसके लिए क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने पड़ेंगे। तो ये एक mind map की सीरीज है, यहाँ पे क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं हो सकते बेटा, मैं क्वेश्चन नहीं ला सकता यहाँ पे प्रैक्टिस के लिए, रिस्ट्रिक्शंस है। लेकिन आप ये समझ लो कि आप कॉन्सेप्ट यहाँ से सीखो, लेकिन प्रैक्टिस आपने जरूर करनी है। तो मैं काम करूँगा, अभी सुन लीजिए, जो जो बच्चे यहाँ तक इस वीडियो को देख रहे हैं, ये टॉपिक पढ़ने के बाद आप इस वीडियो को पॉज करना, मेरी बात मानो, इस वीडियो को पॉज करना, डिस्क्रिप्शन ओपन करना, उसमें मैं एक लिंक लगवा दूँगा जहाँ से आप न्यूमेरिकल प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है ना। न्यूमेरिकल प्रैक्टिस के लिए वो लिंक एक बार ओपन कर लेना, ओपन करके आप देख लेना कि उसके अंदर क्या क्या चल रहा है। न्यूमेरिकल चलेंगे लगातार, मैंने डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स के न्यूमेरिकल करवाए हैं, electricity पे ही है सारे न्यूमेरिकल।
ठीक है ना, सारे फॉर्मूला यूज करवाए हैं उसके अंदर मैंने, ठीक है। तो आप यहाँ तक की चीजें उसमें, उसमें से चाहें तो प्रैक्टिस कर सकते हैं, लेकिन इस पूरे mind map को देखने के बाद करना। तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में लगवा दूँगा, जरूर ये mind map पूरा हो जाने के बाद आप उसको बुक मार्क करके रख लेना, है ना, या फिर सेव लेटर करके रख लेना, ताकि आप mind map के बाद आप न्यूमेरिकल भी करो। क्योंकि electricity का मतलब सिर्फ फॉर्मूले देख लेना नहीं होता, सिर्फ कॉन्सेप्ट देख लेना नहीं होता। Electricity में से लगभग 60% का जो भाग है ना, 60% का जो भाग आ रहा है वो न्यूमेरिकल बेस्ड आएगा, केवल 40% ही है जो थ्योरी आएगा। तो थ्योरी पढ़ रहे हो बहुत अच्छी बात है, सवाल बनेंगे, लेकिन 40% ही बनेंगे। 60% सवालों के लिए आपको न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ये मैं आपको बता देता हूँ भाई, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं अपन सीरीज की और पैरेलल की बातें। सीरीज का मतलब क्या होता है, आप जब बहुत सारे रेजिस्टेंसेस को एंड टू एंड कनेक्ट करते हो, ठीक है ना, कैसे कनेक्ट होते हैं, एंड टू एंड। और पैरेलल का मतलब होता है जब आप सेम वोल्टेज पर कनेक्शन देते हो सबका, है ना। जैसे देखो ये वाली जो रेजिस्टेंस है, है ना, ये वाली आर थ्री और आर टू भी देखो और आर वन भी देखो, ये सब एक ही जॉइंट पर जाके कनेक्ट हो रहे हैं, है ना। जॉइंट एक ही है और वो जॉइंट जो है वो बैटरी से जुड़ा हुआ है, देखो, है ना, समझ पा रहे हो। ये दो जो, ये जो दो जॉइंट्स हैं ये बैटरी के दो एंड से जुड़े हुए हैं, यानी बैटरी का जितना भी पोटेंशियल होगा वो इनको मिलने वाला है, समझ रहे हो कि नहीं। तो यही पैरेलल की खासियत होती है। सीरीज में ऐसा नहीं है, सीरीज में अगर ये दो जॉइंट है तो ये सीधे सीधे जुड़े हुए नहीं है बैटरी से, बीच में ये भी आया हुआ है, बीच में ये भी आया हुआ है, क्या बात समझ रहे हो। तो यहाँ पर ऐसा नहीं हो सकता। हाँ, लेकिन यहाँ पर एक एडवांटेज है कि करंट सेम रह सकता है, यहाँ पे करंट सेम नहीं रह सकता। यानी सीधी सी बात समझ लो कि सीरीज के अंदर खासियत यह है कि करंट सेम रहता है सभी रेजिस्टेंस में, क्योंकि पाथ सेम है, एक ही पाथ पर करंट चलता है, आपको यह बात पता है। अरे भाई सेम पाथ पर करंट चलता है तो सब पर सेम करंट जाएगा, करंट सेम रहता है, लेकिन वोल्टेज करती है डिवाइड। यहाँ पे उल्टा है बेटा, यहाँ पे उल्टा है, यहाँ पे वोल्टेज रहती है सेम क्योंकि सबके सब सेम पोटेंशियल डिफरेंस पर जुड़े हुए हैं, लेकिन करंट यहाँ करता है डिवाइड, करंट यहाँ होता है डिवाइड, क्योंकि सेम करंट तो निकला लेकिन पाथ डिवाइड हो गए, पाथ डिवाइड होंगे तो करंट डिवाइड हो ही जाएगा, पाथ डिवीजन होगा तो करंट का डिवीजन हो ही जाएगा। सही है। मैक्सिमम इफेक्टिव रेजिस्टेंस निकल के आती है जब आप सीरीज में कनेक्ट करते हो तो, मिनिमम इफेक्टिव रेजिस्टेंस निकल के आती है जब आप पैरेलल में कनेक्ट करते हो तो। यानी पैरेलल में कनेक्शन करने पर ओवरऑल रेजिस्टेंस कम हो जाती है सर्किट की, सीरीज में जोड़ने पर ओवरऑल रेजिस्टेंस बढ़ जाती है सर्किट की, ठीक है। Two or more resistor are connected end to end, end to end connect होते हैं। यहाँ पर ऐसा नहीं है, साइमल्टेनियसली कनेक्ट होते हैं दो पॉइंट्स के क्रॉस, ऐसा लिखा हुआ है, है ना, connected simultaneously across the two points, two points के क्रॉस इकट्ठे ऐसे कनेक्शन होगा, ऐसे देखो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ऐसे कनेक्शन होता हुआ।
इस प्रकार से आपको कनेक्शन होता दिखेगा। Current remains constant but voltage varies, सही बात है। वोल्टेज रिमेन्स कांस्टेंट बट ये मैंने आपको बता दिया। फॉर्मूला आप लोग देख लीजिए भाई इसका, R is equal to R one plus R two plus R three, और यहाँ पर one by R one, one by R two, one by R three is equal to one by R parallel. बच्चे जनरली क्या करते हैं, आरएचएस याद रख लेते हैं, एलएचएस याद नहीं रखते। कोई भी फॉर्मूला अगर आप याद करो ना, रट्टा भी मारो ना भाई, आगे से आगे तुमने साइंस नहीं लेनी हो, इलेवेंथ में तुमने फिजिक्स नहीं पढ़नी हो, तुमने कॉमर्स पढ़ना हो, तुमने ह्यूमैनिटीज पढ़ना हो, मोस्ट वेलकम, मोस्ट वेलकम। आप कहोगे सर वेलकम क्यों कह रहे हो, आप तो फिजिक्स पढ़ाते हो। अरे भैया Physics Wallah तो सब कुछ पढ़ाता है ना, तो अगर कॉमर्स पढ़ना हो तो कॉमर्स वाला पर मोस्ट वेलकम, ह्यूमैनिटीज पढ़ना हो तो भाई आर्ट्स वाला पर मोस्ट वेलकम। मैं तो मोस्ट वेलकम ही बोलूँगा आपको भाई, आप तो फ्यूचर में जा रहे हो ना, वेलकम टू द फ्यूचर भाई। अगर आप साइंस नहीं पढ़ना चाहते इलेवन ट्वेल्थ में, फिजिक्स नहीं लेना चाहते इलेवन ट्वेल्थ में, तो भी रटना भी चाहते हो ना अगर फॉर्मूलों को, तो एलएचएस समेत रटना हमेशा। मेरी ये टिप आपको बहुत काम आएगी, बहुत काम आएगी, क्योंकि फॉर्मूले आपका पीछा नहीं छोड़ने वाले। आपको क्या लगता है आप कॉमर्स लोगे तो क्या आपको फॉर्मूले देखने को नहीं मिलेंगे? आप ह्यूमैनिटीज लोगे तो क्या आपको वहाँ पे मैथमेटिक्स देखने को नहीं मिलेगी क्या? मिलेगी भाई, मिलेगी भाई, ऐसा नहीं हो सकता। जीडीपी नहीं निकालोगे क्या? उसका फॉर्मूला नहीं मिलेगा क्या आपको देखने को? उसके अलावा बहुत सारे फॉर्मूले, जीडीपी तो आप नाइन टेन में ही देख लेते हो। तो आपको क्या लग रहा है मैथ्स आपका पीछा छोड़ देगी अगर आप मैथ्स छोड़ दोगे तो? नहीं, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। आपको ग्राफ्स पढ़ने पड़ेंगे, आपको पाई चार्ट्स पढ़ने पड़ेंगे, आपको, आपको एवरेजेस निकालनी पड़ेगी, आपको स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना पड़ेगा, मैथ्स के साथ आपको डील करना पड़ेगा। You have to do the math till the very last breath of your life. <laughs> ठीक है जी, मैथ आपका पीछा नहीं छोड़ेगी कभी भी, ये बात ध्यान रखना। तो इसलिए एलएचएस के समेत हमेशा फॉर्मूला याद करना, कोई भी फॉर्मूला रट भी रहे हो अगर, एलएचएस के समेत रटना। सही है, आगे बढ़ते हैं। हीटिंग इफेक्ट, हीटिंग इफेक्ट बड़ा ही प्यारा टॉपिक है। जूल साहब ने हीटिंग इफेक्ट का ये लॉ दिया था। उन्होंने ये कहा था कि भाई जब इलेक्ट्रॉन चलता है तो अपनी पूरी काइनेटिक एनर्जी के साथ चलता है, सोचता है कि भाई मैं जाऊँगा, मैं पास करूँगा, लेकिन होता क्या है, टकरा जाता है बेचारा, रुकावटें होती है ना, रेजिस्टेंस होती है, टकरा जाता है। टकरा जाता है तो कोलिजन होता है, उसकी काइनेटिक एनर्जी जाएगी किस फॉर्म में, हीट के फॉर्म में निकलेगी। समझ गए ना? तो काइनेटिक एनर्जी किस फॉर्म में कन्वर्ट होगी, हीट के फॉर्म में कन्वर्ट होगी। यही लिखा हुआ है, व्हेन करंट फ्लोज, पढ़ लो, electrons move and when they move collide with each other, when they collide heat is produced. साफ साफ लिखा हुआ है, आया समझ में? तो वही जो एनर्जी थी अब वो किसमें कन्वर्ट होती दिख रही है बेटा, हीट में। ये कौन सी एनर्जी थी? बैटरी वाली। <laughs> बैटरी ने ही तो एनर्जी किसको दी थी? इलेक्ट्रॉन को, और वो इलेक्ट्रॉन ने खो दी। कैसे? टकरे मार के, टक्कर खा खा के, समझ गए ना?
चलिए, ऐसा यूनिट बेटा जूल ही होगी, क्योंकि आप एनर्जी पढ़ रहे हो, चाहे हीट पढ़ रहे हो, हीट भी एनर्जी ही है, तो जूल ही इसकी यूनिट होगी। फॉर्मूले H is equal to V I T, H is equal to I square R T, H is equal to V square by R into T. ये तीनों फॉर्मूले हीट के ही हैं, आपने तीनों फॉर्मूले अपने पास लिखने चाहिए। प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस पर आते हैं भाई, है ना। तीन एप्लीकेशंस है। एक है अपना इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस के अंदर हीटिंग एलिमेंट होता है, है ना, सुना होगा आपने। इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस के अंदर क्या होता है, हीटिंग एलिमेंट होता है, हीटिंग एलिमेंट। और हीटिंग एलिमेंट में क्या यूज होती है, हीटिंग एलिमेंट में नाइक्रोम वायर यूज होती है। ये एक अलॉय होता है, नाइक्रोम बेसिकली एक अलॉय है। नाइक्रोम, नीक्रोम यानी निकल और क्रोमियम का अलॉय है। इसके अलावा दो और मेटल होते हैं और कुछ ट्रेसेस भी होते हैं अदर मेटल्स के। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये बात जानना, लेकिन इतना जानना आपके लिए जरूरी है। जो मैं बता रहा हूं वो जानना बहुत जरूरी है आपके लिए। इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस के अंदर हीटिंग एलिमेंट होता है और ये हीटिंग एलिमेंट बनता है किसका, नाइक्रोम वायर का। नाइक्रोम वायर एक अलॉय है। अलॉय ही क्यों? क्योंकि अलॉय की रेजिस्टिविटी अच्छी खासी होती है, ठीक ठाक होती है, मतलब, है ना, कंडक्टर जैसा बुरा हाल तो नहीं होता, मतलब, है ना। अलॉय इसलिए यूज करते हैं कि भाई कंडक्ट भी कर ले वो करंट को, लेकिन उसकी रेजिस्टिविटी भी क्या हो, ज्यादा हो। रेजिस्टिविटी ज्यादा होगी तो क्या करेंगे, अरे भैया रेजिस्टेंस ज्यादा होगी, तो उससे क्या होगा, उससे हीट ज्यादा होगी। उससे क्या होगा, अरे उससे हीटर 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 हीट करेगा, प्रेस कपड़े प्रेस करेगी, है ना भाई, इलेक्ट्रिक केटल चाय गर्म करेगी, ठीक है भाई, टोस्टर ब्रेड गर्म करेगा, गीजर पानी गर्म करेगा। समझ गए कि नहीं समझ गए? यानी हीटिंग एलिमेंट इन सब चीजों के अंदर होता है, जो जो चीजें हीट के साथ डील कर रही होती है, है ना। वो हेयर ड्रायर देखा होगा आपने, है ना, वो एक हेयर स्ट्रेटनर आता है लेडीज लोगों का, वो देखा होगा आपने, है ना। तो जितनी भी हीटिंग वाले डिवाइसेस है ना, जिनमें भी आपको हीट की रिक्वायरमेंट पड़ रही होती है, वो सभी में हीटिंग एलिमेंट होता है, नाइक्रोम वायर होती है, अलॉय जो कि है रो ज्यादा आर ज्यादा हीट ज्यादा। बढ़ते हैं आगे, बल्ब की बात करते हैं। ये बल्ब जो है ये इनकैंडेसेंट बल्ब है, ये सीएफएल बल्ब नहीं है जो आजकल आपके घरों में लगा होता है। आजकल तो बहुत ही ज्यादा मॉडर्न टेक्नोलॉजी लगातार आई, पहले पीछे सीएफएल बल्ब चल रहे थे लंबे समय तक, फिर सीएफ, सीएफएल वाले भी आउटडेटेड हो गए, उसके बाद उसके बाद ये वाले आ गए, एलईडी बल्ब्स आ गए। कह रहे भाई और सस्ते हैं ये, बढ़िया बात है भाई, और सस्ते हैं तो लगाओ बल्ब, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो, तो अब एलईडी बल्ब यूज होते हैं। पहले के समय में इस तरीके के बल्ब यूज हुआ करते थे, आज भी कुछ कुछ घरों के अंदर आपको ये वाले बल्ब मिल जाएंगे। इन बल्ब में एक चीज होती है जिसे कहते हैं फिलामेंट। यहां आपको दिख रहा होगा, यहां आपको दिख रहा होगा, इस तरीके की तार होती है, इसको कहते हैं फिलामेंट, फिलामेंट, है ना। और इस ग्लास की कवरिंग के अंदर एक गैस होती है, कि कौन सी गैस होती है, आर्गन या नाइट्रोजन भी हो सकती है, है ना। And for the obvious reasons, क्या होते हैं वो ऑब्वियस रीजंस, जरा पॉज करो वीडियो और कमेंट सेक्शन में लिखो।
देखते इतनी दूर तक कौन कौन बच्चा आ पाया। लगभग 50 मिनट हो चुके हैं इस वीडियो को चलते हुए। देखें कौन कौन बच्चा यहाँ तक पहुँचा है। पॉज करें और मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएँ। लिखने से दो फ़ायदे होंगे। पहला, जिन बच्चों को नहीं पता कि कौन सी गैसेस, मतलब ये गैसेस क्यों यूज़ हो रही हैं, थोड़ा सा जाके वो गूगल करेंगे। और मैं आपको बता दूँ कि ये केमिस्ट्री का चैप्टर नंबर वन है। केमिस्ट्री के चैप्टर नंबर वन में कोरोजन की चर्चा है, है ना? तो ये कोरोड ना हो जाए, जो अंदर फिलामेंट है इसकी लाइफ कमज़ोर ना हो जाए, धीरे धीरे करके ये मर ना जाए, ये ऑक्सीडाइज ना हो जाए, इसीलिए फिलामेंट को बचाने के लिए नाइट्रोजन और आर्गन लेकर के आया जाता है और इसमें भरी जाती है ग्लास के अंदर। समझ गए बात को? अगर आर्गन नहीं होगी, नाइट्रोजन नहीं होगी, ऑक्सीजन सीधा कांटेक्ट में अगर आएगी तो ये जल जाएगा। Yes, filament will burn, filament burn हो जाएगा, इतना ज़्यादा ऑक्सीडाइज हो जाएगा कि ये बर्न हो जाएगा। तुरंत ऑक्सीडाइज होता है क्योंकि हीट बहुत ज़्यादा ना, तुरंत ऑक्सीडाइज होगा और ये बर्न हो जाएगा, आपका बल्ब खत्म। समझ गए ना? तो इसलिए फिलामेंट को बचाए रखने के लिए, लंबे समय तक चलते रहने देने के लिए आर्गन नाइट्रोजन इसके अंदर भरी जाती थी, भरी जाती है। इवन आज भी ये बल्ब यूज़ होता है, ठीक है। लेकिन हम यहाँ पर बात कर रहे हैं टंगस्टन ही क्यों, है ना? ये जो बल्ब का फिलामेंट होता है, बल्ब का फिलामेंट होता है, इसमें टंगस्टन वायर ही क्यों यूज़ हो रही है? सुनिएगा, टंगस्टन वायर यूज़ करने के दो फ़ायदे हैं। फ़ायदा नंबर एक, रेजिस्टेंस ज़्यादा है, तो अरे हीट ज़्यादा होगी ना, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, हीट ज़्यादा होगी तभी तो ग्लो होगा, हीटिंग इफ़ेक्ट पड़ रहे हैं ना भाई, करंट आएगा, हीट पैदा होगी, उस हीट से ये चमकेगा, है ना? तो रेजिस्टेंस इसकी ज़्यादा होती है, हीटिंग इफ़ेक्ट ज़्यादा होता है। और दूसरा, दूसरी प्रॉपर्टी बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसका मेल्टिंग पॉइंट बड़ा लो होता है। उससे क्या फ़ायदा है? अरे जल्दी से मेल्ट नहीं करेगा ये, है ना? ये जल्दी से मेल्ट नहीं करेगा तो अपने अंदर हीट को ज़्यादा समय तक क्या करेगा, रिटेन करके रखेगा, यानी हीट रिटेंशन क्या होगी, ज़्यादा होगी। और दोनों की वजह से ही ये क्या करता है, ग्लो करता है, ग्लो, ग्लोइंग इफ़ेक्ट आएगा। बोलो आएगा या नहीं आएगा, है ना? क्या आएगा, ग्लोइंग इफ़ेक्ट आएगा इससे। समझ गए? तो हीट को लंबे समय तक अपने अंदर रिटेन करके रखता है, जल्दी से फूक नहीं जाता, जल्दी से गायब नहीं हो जाता, जल्दी से जल नहीं जाता। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग फ्यूज पर, है ना? तो फ्यूज इस प्रकार का शायद आपने देखा होगा, इसके अंदर वायर होती है ऐसी, ऐसी एक पतली सी वायर होती है इसके अंदर, ऐसे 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 ऐसी पतली सी वायर होती है। इस वायर को कहते हैं फ्यूज वायर, ठीक है ना? फ्यूज के अंदर जो वायर होती है उसे कहते हैं फ्यूज वायर। किस चीज़ की बनती है ये, किस चीज़ की बनती है? Alloy of lead and tin, है ना? टिन लेड अलॉय, टिन मतलब एसएन और लेड मतलब पीबी, है ना?
दोनों को फ्यूज करके फ्यूजन, <laughs> दोनों को फ्यूज करके फ्यूज बनाया जाता है, ठीक है। खैर छोड़ो ये बात, है ना, कैसे बनता है वो हमारे लिए जरूरी नहीं है, हमारे लिए जरूरी है कि यही क्यों, यही क्यों, ये टिन लेड का अलॉय ही क्यों हमारे लिए यूज होता है। तो भाई क्षमा करें यार, कुछ उल्टा हो गया मुझसे, कुछ उल्टा हो गया। टंगस्टन वायर का मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज्यादा है, सबसे ज्यादा है, वेरी हाई मेल्टिंग पॉइंट है, very high, very high, 3380 degree Celsius, ठीक है। <laughs> बहुत ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट होता है इसका, इसलिए हीट रिटेंशन ज्यादा होती है। यहां पे उल्टा है, यहां पे उल्टा है, फ्यूज वायर के अंदर उल्टा है। फ्यूज वायर में क्या होता है, फ्यूज वायर में ये टिन लेड अलॉय इसलिए यूज किया जाता है क्योंकि इसका मेल्टिंग पॉइंट लो रखते हैं, लो रखते हैं। लो क्यों रखते हैं? ताकि ज्यादा करंट अगर आ गया तो ये तुरंत पिघल जाए, करंट अंदर तक ना जा पाए, समझ गए ना। ये सिक्योरिटी गार्ड का काम करता है एक तरीके से, घर के बाहर जैसे सिक्योरिटी गार्ड लोग बिठाते हैं, दुकानों के बाहर सिक्योरिटी गार्ड बिठाते हैं ना, जो क्या करता है भाई, बंदूक लेके बैठा होता है, अपनी जान पर खेल करके कोशिश करता है कि भाई जो मालिक है अंदर या जो दुकान है उसको अपन क्या करेंगे, प्रोटेक्ट करेंगे। सही बात है कि नहीं? तो एक गार्ड जिस तरीके से एक बिल्डिंग के अंदर होता है और जो काम कर रहा होता है अपनी, इसी तरीके से ये भी क्या कर रहा है, काम कर रहा है, है ना। कैसे काम कर रहा है कि भाई जब भी कभी ज्यादा करंट आएगा, है ना, व्हेनेवर करंट ओवरलोड्स, जब भी करंट ओवरलोड होगा, है ना, जब भी करंट ओवरलोड होगा, है ना, तो ये मेल्टिंग पॉइंट लो होने से क्या होगा, वायर मेल्ट हो जाएगी, wire melts, circuit breaks, circuit टूट जाएगा, बस सर्किट ब्रेक हो गया। उसके बाद फ्यूज को फेंक दो, नया फ्यूज लगा दो, सही है, बस ठीक है। आगे बढ़े, इलेक्ट्रिक पावर पे आते हैं। What is electric power? Electric power है rate at which electric energy is transferred या फिर वर्क इज डन। देखो भाई, पावर का formula work done upon time होता है, है ना, या फिर एनर्जी अपॉन में टाइम होता है। ये फॉर्मूले है पावर के, बेसिक फॉर्मूले, क्लास नाइन्थ वाले फॉर्मूले हैं ये। क्लास नाइन्थ के अंदर आपने पावर का फॉर्मूला जो पढ़ा था वो यही था, वर्क डन बाय टाइम या एनर्जी बाय टाइम, ठीक है ना। तो देखो लिखा भी हुआ है, इलेक्ट्रिक एनर्जी किस रेट से कंज्यूम हो रही है या डिसिपेट हो, डिसिपेट का मतलब होता है बाहर निकलना, है ना, या फिर कंज्यूम हो रही है किसी भी सर्किट के अंदर, है ना, उसी को कहते हैं पावर। यानी सर्किट तब ज्यादा पावरफुल होगा, बात समझना, सर्किट तब ज्यादा पावरफुल होगा जब कम समय में ज्यादा एनर्जी ट्रांसफर करे, हाँ या ना।
कम समय में ज्यादा हीट या ज्यादा एनर्जी या ज्यादा वर्क डन चार्ज पर करवाए, तब हम बोलेंगे सर्किट जो है वो ज्यादा पावरफुल है। समझे कि नहीं समझे बात को? ऐसा यूनिट क्या होती है इसकी? वाट होती है, है ना। और पावर का फॉर्मूला एनर्जी बाय टाइम आपने देख ही लिया। ये V I, I square R और वी स्क्वायर बाय आर, ये तीन फॉर्मूले भी इसके होते हैं जो कि आपने याद करने ही करने हैं। प्रैक्टिस अगेन करनी पड़ेगी आपको इन फॉर्मूलों की, वो मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दिया हुआ है, जरा खोलिए और देखिए। लिंक पर आपने जाना है और सीधा प्रैक्टिस शुरू कर देनी है, ठीक है। एक बार ये पूरा हो जाने दो वीडियो, है ना, पहले, पहले इसको पूरा देख लो, उसके बाद जाके आप प्रैक्टिस भी कर सकते हो। वन हॉर्स पावर जो होता है वो 746 वाट के बराबर होता है, 746 वाट के बराबर होता है, ध्यान रहेगी ये बात, ठीक है ना। वन हॉर्स पावर यानी one HP is equal to 746 watt, ठीक है। Commercial unit of electric energy क्या होती है? ये किलोवाट आवर होती है, ठीक है। और ये भी आपको ध्यान में रखना है कि वन किलोवाट आवर जो होता है वो 3.6 इंटू टेन की पावर सिक्स जूल होता है, 3.6 इंटू टेन की पावर सिक्स जूल, याद रहेगा, ठीक है। ये वन किलोवाट आवर जो लिखा हुआ है ना, इसे कहते हैं कमर्शियल यूनिट, मतलब जो एनर्जी बेची जा रही है या खरीदी जा रही है, आप जो कंज्यूम करते हो एनर्जी अपने घर पर, बिजली से ही काम करते हो ना भाई, यूज करते हो बिजली, तो उसके बदले में आप पैसा देते होगे, अरे बिल भरते हो बिजली का कि नहीं, तो वो जो बिल भरते हो वो इसके हिसाब से ही भरते हैं, वो कमर्शियल यूनिट के हिसाब से ही भरते। कितना कमर्शियल यूनिट बिजली आपने पूरे महीने में खर्चा, उसके हिसाब से आपको पेमेंट करनी पड़ती है, ठीक है, समझ में आया। चलिए अब भाई जिसका तुम्हें बेसब्री से इंतजार था वो घड़ी आ गई, आ गई, आ गई। सारे फॉर्मूले एक ही जगह पर लिखे हुए हैं, ये कंप्लीट फॉर्मूला शीट है बेटा, ठीक है ना। और नीचे सारे यूनिट्स भी लिखे हुए, जितने जरूरी यूनिट्स है वो सब मैंने नीचे लिखे हुए, मैं फटाफट सबको पढ़ देता हूं, ठीक है ना, दो मिनट के अंदर अंदर। सबसे पहले क्वांटाइजेशन का फॉर्मूला है, चार्ज बराबर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इनटू में ई, ई मतलब वन इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज होता है। I is equal to Q by T, ये करंट है, current is equal to charge upon में टाइम होता है। वोल्टेज होता है वर्क डन अपॉन में चार्ज, कितना काम किया जा रहा है किसी चार्ज पर। फिर ये ओम्स लॉ का फॉर्मूला है, V is equal to I R, और आर के लिए हमने जो फॉर्मूला निकाला था इसकी डिपेंडेंसी पर वो था रो एल बाय ए, है ना। स्लोप की बात हम करते हैं, वीआई का जो स्लोप होता है वो delta V by delta I ऐसे लिख सकते हैं, और जो वीआई का स्लोप है असल में वो आर के ही बराबर होता है, आपको पता है delta V by delta I R के ही बराबर है। फिर सीरीज वाला फॉर्मूला आता है R one plus R two plus R three चलता जाता है। पैरेलल के लिए वन बाय आर पैरेलल, बोला मैंने एलएचएस को याद करते फिर आरएचएस की तरफ आपने चलना है, ठीक है ना। तो one by R parallel is equal to one by R one plus one by R two plus one by R three, इस तरीके चलता चला जाएगा जब तक आपने पैरेलल के अंदर जोड़ रखा है। तो फिर पावर और एनर्जी के फॉर्मूले आते हैं, आप ध्यान से देखना। पावर का बेसिक फॉर्मूला होता है E by T, energy upon में टाइम, और एनर्जी को पावर इंटू टाइम भी लिख सकते हैं, सही है। तो पावर के फिर तीन फॉर्मूले आते हैं इस चैप्टर के अंदर। एक आता है P is equal to V I, उससे टी मल्टीप्लाई कर दिया तो एनर्जी का फॉर्मूला बन गया वी आई टी. पावर का दूसरा फॉर्मूला होता है आई स्क्वायर आर, उसमें टी मल्टीप्लाई कर दिया तो ये एनर्जी बन गया आई स्क्वायर आर टी। आप देखो ना, पावर को टी से मल्टीप्लाई करते जाओ, एनर्जी के फॉर्मूले आ जाएँगे।
पावर को टी से मल्टीप्लाई करते जाओ, एनर्जी के फॉर्मूले आते जाएंगे। पावर का तीसरा formula V square by R, तो एनर्जी होती है V square by R into T. Units देख लें जरा ध्यान से हम लोग, करंट की यूनिट एम्पियर, चार्ज की कूलम, वी वोल्टेज की वोल्ट, वर्क डन या एनर्जी दोनों की ही जूल है, पावर की वाट है, रेजिस्टेंस की ओम है, रेजिस्टिविटी की ओम मीटर है, लेंथ की मीटर और मोटाई यानी एरिया की मीटर स्क्वायर होती है, और कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी जो है वो है किलोवाट आवर। ठीक है जी, मैं साइड हो जाता हूं, आराम से आप चाहें तो स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं। ठीक है जी बेटा जी, इसी के साथ आज के इस mind map में इतना ही है ना। मैं लेता हूं आपसे विदा। अगला चैप्टर कौन सा चाहिए, कमेंट सेक्शन भरा हुआ होना चाहिए, जैसे लाइट वाले mind map के अंदर आप लोगों ने भरा था, बिल्कुल वैसे ही जरा मुझे बता दो, है ना, कि आपकी प्रिपरेशन में अगली माइलस्टोन क्या है, उसी का ही मैं आपको mind map बना करके एज सुन एज पॉसिबल दे दूंगा। तो this is all about the mind map of electricity. मिलते हैं हम लोग एक और वीडियो के अंदर, तब तक के लिए take care, tata bye bye, Bharat माता की जय, जय हिंद, वंदे मातरम।